Hello everyone, welcome back to our channel Dreaminsightclasses. तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम करेंगे Chapter 6 से मानव शरीर के विभिन्न तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, यानी different system of human body क्या होता है ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। मैंने आज टाइप नहीं करके जहाँ से जो पेड नोट्स हैं या जहाँ से आपको मैटर मैं प्रोवाइड करवाती हूँ उनकी मैंने पीडीएफ से मैं आज आपको पढ़ाऊँगी। कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो या फिर आपको लग रहा हो तो उसको प्लीज़ इग्नोर करना, लेकिन मैं बहुत अच्छे से इसको समझाऊंगी। आपको अच्छे से सुनना है, जो भी नोट्स मैं प्रोवाइड करवाती हूँ उनको अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि कुछ भी आपको नहीं छोड़ना है। एग्जाम में इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। CTET के एग्जाम होंगे, HTET के होंगे, UPTET के भी हो रहे हैं और REET स्टूडेंट्स के लिए। तो ये जो वीडियो है वो सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिए, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो देखिए, आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मानव शरीर के विभिन्न तंत्र क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो जीव विज्ञान होता है उसमें शरीर, जो मानव शरीर होता है, पादप होता है, कुछ सूक्ष्म जीव होते हैं, ठीक है। तो शरीर में अपने ह्यूमन बॉडी, तो ह्यूमन बॉडी में तंत्र होते हैं, ठीक है। आज उस तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो तंत्र में क्या होता है कि तंत्र में पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, ग्रंथियां, मस्तिष्क, अपनी आंखें, ये सब क्या होते हैं, मानव शरीर के तंत्र होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो तंत्र होता है वो मानव का पाचन तंत्र होता है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे मानव का जो पाचन तंत्र होता है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो देखें, यहाँ पे यदि मैं बात करती हूँ जो मानव शरीर का जो पाचन तंत्र है उसके बारे में यदि हम पढ़ते हैं तो इसमें बहुत अणु होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। और पाचन क्रिया में जो भाग लेने वाले जो तंत्र होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, पाचन तंत्र कहते हैं। इसमें होता है एक आहार नाल यानी एलिमेंट्री कैनल होता है, जो कि इसकी जो कुंडली के आकार की ये नली होती है, ठीक है। और ये अपने जो मुंह, जो अपना माउथ है, मतलब मुख से प्रारंभ होती है और गुदा द्वारा ये समाप्त हो जाती है, ठीक है। और ये जो एलिमेंट्री कैनल होता है यानी आहार नाल होता है, ये विभिन्न भागों में डिवाइड होता है, विभिन्न भागों में होता है, जैसे कि मुख गुहा हो गया, ग्रास नली हो गया, आमाशय, आंत हो गया। तो ये सारी चीज़ें हम टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे पाचन तंत्र के बारे में, उसके बाद पाचन तंत्र में मुख से, फिर मुख में क्या-क्या होते हैं अपने मुख गुहा में, ग्रास नली पढ़ेंगे, आमाशय पढ़ेंगे, फिर आंत में क्या होता है, बड़ी आंत, छोटी आंत, ये सब यहाँ पे हम पढ़ेंगे, ठीक है। जिससे कि आप कोई भी क्वेश्चंस करोगे तो आपको अच्छे आसानी से आप कर पाओगे, क्योंकि रटने से अच्छा है कि हम किसी चीज़ को कंसेप्ट से पढ़ें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आहार नाल में क्या-क्या आता है कि आहार नाल होती है वो शाकाहारी और मांसाहारी दो प्रकार की होती है, ठीक है।
और आहार नाल होती है जिसमें शाकाहारी और मांसाहारी होती है, उसमें बड़ी शाकाहारी होती है और मांसाहारी क्या होती है, छोटी होती है। और ये बड़ी क्यों होती है? बड़ी इसलिए होती है क्योंकि सेलुलेज के कारण, क्योंकि घास जो खाते हैं, जो शाकाहारी होते हैं वो घास खाते हैं और उसमें सेलुलेज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और उसमें जटिल ग्रंथियाँ काम करती हैं, इसलिए जो आहार नाल होती है वो शाकाहारियों की सबसे बड़ी होती है। मांसाहारियों की छोटी होती है और सरल होती है क्योंकि वो पचाने में बहुत ही सरल जो ग्रंथियाँ होती हैं वो सहायक होती हैं और जो कि प्रोटीन की होती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कि जो एलिमेंट्री कैनल होता है जिसमें अंग और पाचन ग्रंथि क्या होती है, जो मुख गुहा होते हैं उसमें क्या होती है, अपनी लार ग्रंथियां होती हैं। और ग्रसनी और ग्रसिका में कोई ग्रंथि नहीं होती। उसके बाद आमाशय में ग्रंथि होती है, वो कौन सी होती है, जठर ग्रंथियां होती हैं। उसके बाद छोटी ग्रंथियों में बुनर ग्रंथियां होती हैं, बड़ी आंत में कोई नहीं होती। इस तरीके से हमारे आहार नाल पूरा होता है। ठीक है, अब यदि हम बात करते हैं मानव शरीर के पाचन तंत्र की, तो उसमें सबसे पहले अपने क्या आता है, आहार नाल आता है। ठीक है, आहार नाल में क्या आता है, मुख गुहा आता है। तो अब हम पढ़ेंगे कि मुख गुहा क्या होता है। तो अपना जो मुख गुहा होता है उसमें क्या होता है कि दांत होते हैं, जीभ होते हैं और यवला होता है। ठीक है, मुख गुहा में तीन होते हैं, दांत होते हैं, जीभ होते हैं और यवला होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ेंगे दांत के बारे में कि दांत की उत्पत्ति किस तरीके दांत, ठीक है, वो सब हम पढ़ेंगे। तो देखिए जो दांत होते हैं उसकी उत्पत्ति हुई, ओके। उसके बाद हमारे क्या होते हैं कि दूध के दांत होते हैं और वयस्क दांत होते हैं। दूध के दांत कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं, और जो वयस्क दांत होते हैं वो पहले ट्वेंटी, फिर ट्वेल्व, इसके बाद बत्तीस दांत। और जो जो बीस दांत होते हैं, जो ट्वेंटी जो दांत होते हैं वो अस्थायी होते हैं और बारह दांत होते हैं वो स्थायी होते हैं। ठीक है, इसी तरीके से जो अट्ठाईस दांत होते हैं वो दांत मानव में होते हैं। उसके बाद दाढ़ वगैरह होती हैं। ठीक है, तो मानव के दांत जो होते हैं वो जीवन में दो बार ही आते हैं, इसलिए इसे क्या कहते हैं, द्विबार दंती कहते हैं, यानी डिफ्थोडेंट इनको कहा जाता है। ठीक है, मनुष्य के दांत होते हैं वो मसूड़ों में क्या होते हैं, दसे होते हैं, और इसलिए उसे क्या कहते हैं, ग्रतदंती कहते हैं। ठीक है, दांत का ऊपरी भाग क्या होता है, चमकीला होता है और उसे क्या कहते हैं, एनिमल कहते हैं। एनिमल कहते हैं यानी अनिमल कहा जाता है, जो कि शरीर के सबसे कड़ी हड्डी होती है, बहुत टाइट हड्डी होती है और दांत के अंदर होती है ये, ओके। और ये दांत का सबसे ऊपर वाला भाग होता है इसलिए, और वो बहुत चमकीला होता है। ठीक है, अब ये कार्य और संरचना संरचना के आधार पर यदि इसको पढ़ते हैं, ठीक है, आप ना वीडियो को अच्छे से देखते रहिए, किस तरीके से मैं समझाती हूँ उसको अच्छे से समझते रहिए, क्योंकि नोट्स हैं ये एक एक चीज़ इसमें लिखी हुई है, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। लेकिन आपको क्या करना होगा, इसको पूरे अच्छे से सुनना और अच्छे से आपको पढ़ना होगा, अच्छे से नोट करने होंगे। यदि आप नोट करना चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज जो मैं बोल रही हूँ उसको भी आप नोट कर सकते हैं। और ये पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगी, आप उसको ज्वाइन करके वहाँ से पीडीएफ ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए, कार्य संरचना के आधार पर यदि हम पढ़ते हैं तो दांत तथा जो दांत होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। जो दांत होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर होते हैं। यानी इंसाइजर, कैनिन्स, प्रीमोलर और मोलर होते हैं। जो कि जो वयस्क होते हैं उन वयस्क में इंसाइजर दांत कितने होते हैं, आठ होते हैं। कैनाइन में क्या होते हैं, चार होते हैं। प्रीमोलर में क्या होते हैं, आठ होते हैं। और जो मोलर होते हैं जो लास्ट में वो कितने होते हैं, बारह होते हैं। इसी तरीके से अपने जो वयस्क में होते हैं टोटल दांत बत्तीस होते हैं। फॉर्मूले से यदि इनको निकाला जाता है तो इनका जो फॉर्मूला है वो I C P M M upon I C P M M होता है। यानी इंसाइजर, कैनाइन, ये इंसाइजर होगा, कैनाइन हो गया, ये प्री मोलर हो गया और ये क्या हो गया, मोलर हो गए, ठीक है। इस तरीके से इनका एक फॉर्मूला बनता है two one two two three का, टू वन टू थ्री का और मल्टीप्लाई टू का, ठीक है। इस तरीके से फॉर्मूला बनता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो क्या होता है कि जो ऊपर के जबड़े के आधे भाग यानी इंसाइजर कैनाइन हो गया, प्रीमोलर हो गया, मोलर हो गया, ऐसे ही नीचे जो जबड़े का आधे भाग में इंसाइजर, कैनिन हो गया, प्रीमोलर हो गया और मोलर हो गया। इसी तरीके से मतलब छेदक कौन से होते हैं, भेदक कौन से होते हैं, अग्रचर्णक कौन से होते हैं और चर्णक कौन से होते हैं, ठीक है। तो ये इनका क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया। तो जो शिशु होते हैं उनमें भी ये फॉर्मूला काम करता है, यानी मानव शिशु में टू वन जीरो और थ्री वाला फॉर्मूला काम करता है, ठीक है, लेकिन वयस्क में टू थ्री, ओके। तो ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ से ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन आपको थोड़ा सा डेप्थ में पढ़ना पड़ेगा, ओके। तो देखिए हम नेक्स्ट यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो मानव शिशु में जो फॉर्मूला होता है वो होता है two one zero two upon two one zero two into two, ठीक है। छोटों बच्चों में जो दांत होते हैं वो इंसाइज इंसाइजर जो दांत होते हैं वो सबसे पहले आते हैं, यानी आगे वाले जो दो दो दांत आते हैं, आपने देखे होंगे जो छोटे बच्चे हैं उनके आगे के दांत आते हैं, तो वो इंसाइजर दांत होते हैं वो सबसे पहले आते हैं। तो यदि दो दूध के दांत होते हैं कौन से होते हैं, जो आठ जो दांत सबसे पहले आते हैं वो उनसे क्या करते हैं, वो काटते हैं, ठीक। कभी आपने देखा हो तो देखिए यहाँ पे जो मानव शिशु में दांत होते हैं उनका जो फॉर्मूला होता है वो होता है two one zero two upon two one zero two into two होता है। क्योंकि जो बच्चे होते हैं उनमें सबसे पहले क्या आता है, इंसाइजर जो दांत होते हैं वो आते हैं। तो दूध के दांत क्या होते हैं, जो पहले जो आठ दांत आते हैं उनसे वो काटते हैं और चार आते हैं उनसे वो चीरते हैं, यानी और जो चबाने के दांत उनके नहीं आते हैं और जो आठ दांत होते हैं, ठीक है, लास्ट के होते हैं। इस तरीके से जो दो बीस दांत होते हैं वो क्या होते हैं, दूध के दांत होते हैं, वो टूट के दो बार आते हैं। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बनता है कि मनुष्य के जीवन में जो कितने दांत दो बार आते हैं तो बीस दांत होते हैं जो जीवन में दो बार आते हैं, ठीक है। अब अक्कल दांत होते हैं, उनको चोर दांत भी बोल जाता है, ये अवशोषी अंग होते हैं, यानी लास्ट मोलर होते हैं, ठीक है। और बच्चों में प्री मोलर जो दांत होते हैं वो नहीं मिलते हैं, ओके। अब ये जो चूहा होता है उसमें इंसाइजर दांत होते हैं, वो बार बार क्या निकलते हैं, बाहर निकलते रहते हैं, और उनको रोकने के लिए वो क्या करता रहता है, कुतरता रहता है, ठीक है। तो जिनके जो इंसाइजर दांत होते हैं ना वो कुतरने के काम आता है, ओके। और चूहों में यही होता है प्रॉब्लम कि यदि वो जो उनके इंसाइजर दांत होते हैं वो बढ़ते रहते हैं और उनको वो रोकने के लिए वो कुतरते रहते हैं, उनको छोटे करने के लिए, ठीक है। तो हमने देखा कि जो दांत होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, इंसाइजर हो गया, कैनिन हो गया, और उसके बाद अपना प्री मोलर और मोलर हो गया, ठीक है। अब हम दांत की संरचना को देखते हैं कि जो दांत की संरचना होती है वो कैसी होती है। तो ये जो दांत की यहाँ पे ये जो संरचना है इस तरीके से, ओके। अब इसके जो अंदर होते हैं ये जो बनी हुई है, ठीक है, ये वर्णक होते हैं, मतलब जो लास्ट जो यहाँ पे जो आते हैं आगे यहाँ पे ये ये चवर्णक होते हैं, यानी मोलर, ओके। अब जो इसके जो पीछे होते हैं वो क्या होते हैं, रदनक होते हैं, यानी कैनिन होते हैं, जो कि भेदक के काम आते हैं, ओके। यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे जो सबसे ऊपर होता है इनका ये सफ़ेद आवरण होता है, एनिमल होता है, जो कि सबसे कठोर भाग होता है, जो किसका बना होता है, सी ए सी ओ थ्री का और सी ए पी ओ फोर का होता है। और जो एनेमल जो दांत होते हैं जिनके ऊपर जो सफ़ेद आवरण होता है एनेमल, ये होता है सबसे चमकीले होते हैं, ठीक है, इसकी वजह से। और ये जो बच्चे होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा होता है, और जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं और इनकी जो वो है वो कम होने लग जाती हैं, ठीक है। तो ये जो कैल्शियम काइब्रो कार्बोनेट और कैल्शियम फास्फेट के ये बने होते हैं, इसलिए क्या होते हैं ये बहुत ज़्यादा कठोर होते हैं, ठीक है। और अम्ल को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, दातुन करते हैं। अम्ल की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो ये जो अनेमल होता है जिससे कि अपने दांत चमकते हैं, इसकी वो क्षमता कम हो जाती है और ये अपने चमकीले नहीं होते, यानी थोड़ा ये कम होने लग जाते हैं। अम्ल की मात्रा बढ़ने से दांत पीले होने लगते हैं, यानी कि जो अम्ल की मात्रा है वो बढ़ते जाती है तो दांत अपने क्या हो जाने लगते हैं, पीले होने लगते हैं, ठीक है। अब दांतों में क्या-क्या बीमारी होती है, देखिए जो दांतों की बीमारी होती है वो फ्लोरोसिस होती है, जो पानी में फ्लोराइड की मात्रा से ज़्यादा, मतलब पानी होता है कहीं कहीं का पानी बहुत ख़राब होता है, यानी उस पानी में जो फ्लोराइड की मात्रा होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, जिससे क्या होता है दांतों में बीमारी होने लग जाती है और उसी बीमारी को क्या कहते हैं, फ्लोरोसिस बीमारी कहते हैं, ठीक है। उससे दांत काले और बहुत ख़राब भद्दे दिखने लगते हैं, ठीक है।
तो ये हमने पढ़ा है दांत के बारे में, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पे हम देखते हैं क्या क्या पढ़ा हमने। जो मनुष्य के जो दांत होते हैं वो दो बार जन्म लेते हैं, जिनको डिफ्थोंट कहते हैं, जो कि कितने दांत होते हैं, ट्वेंटी दांत होते हैं। मनुष्य के जो दांत होते हैं वो मसूड़ों में धसे हुए होते हैं और ऐसे दांत को क्या होते हैं, थ्यूकोडेंट कहते हैं। दांत का जो ऊपरी भाग होता है वो क्या होता है, चमकीला होता है और जिसे हम क्या कहते हैं, इनेमल कहते हैं, ठीक है। इनेमल होता है वो शरीर का सबसे बड़ा, मतलब सबसे जो आ, आ, कठोर इसकी हड्डी होती है, सबसे कठोर पार्ट होता है। और दांत के अंदर वाली जो परत होती है उसको क्या क्या बोलते हैं हम, डेंटाइन बोलते हैं। यहाँ पे देखिए जो ये इसकी संरचना है दांत की, ये मसूड़े की, जबड़े की ये संरचना है जो कि अभी हमने देखा था, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं जो जो दांत होते हैं वो हमने पढ़ा कि चार प्रकार के होते हैं। चार प्रकार के यानी कौन कौन से दांत होते हैं, यहाँ पे कृंतक, रदनक, अग्रचर्णक और चर्ण, यानी मोलर, प्रीमोलर, कैनन, ये सब हमने यहाँ पे पढ़ लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो मुख गुहा के ऊपरी व निचले जबड़े में सोलह सोलह दांत होते हैं और जो शिशु होते हैं उनकी अवस्था में बीस दांत होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, दूध के दांत कहते हैं। और वयस्क अवस्था में ये दांत क्या कहते हैं, स्थायी होते हैं। इन्हीं दांत को हम क्या कहते हैं, स्थायी दांत कहते हैं। अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं जीभ को। तो यहाँ पे जो मुख गुहा होता है उसका जो सेकंड पार्ट आता है, सबसे पहले पार्ट दांत था उसके बारे में हमने पढ़ लिया। अब क्या आता है, जीभ आता है। तो देखिए जो जीभ होता है वो मांसपेशियों की बनी हुई होती है, ठीक है। आप यहाँ संरचना से देख सकते हैं जो जीभ होती है वो मांसपेशियों की बनी होती है और जीभ में क्या होता है, हमें स्वाद का पता चलता है, ठीक है। इसलिए इसे क्या कहते हैं, स्वाद कलिका भी कह सकते हैं, ठीक है। अब जो बच्चे होते हैं, बच्चों में जो स्वाद कलिकाएं होती हैं वो सबसे ज़्यादा एक्टिव होती हैं, ठीक है, जो कि वो हर चीज़ को स्वाद में ग्रहण कर लेते हैं। उनके इतने नखरे बढ़ जाते हैं, ये नहीं खाना, वो नहीं खाना, ये सब चीज़ें आपने बच्चों में देखी होंगी, ठीक है। अब यदि हम जीभ की बात करते हैं तो जीभ का जो आगे वाला भाग होता है, जो सबसे आगे वाला भाग होता है, ये वाला पार्ट होता है, ठीक है। ये क्या होता है, ये मीठा टेस्ट देता है। और साइड का जो कॉर्नर पार्ट होता है, ये जो कॉर्नर पार्ट है, देखिए ये जो कॉर्नर पार्ट है, ये यहाँ पे, ये क्या देता है, जो कॉर्नर पार्ट है दोनों तरफ, ये खट्टे का टेस्ट अपन को पता चलता है इससे, ठीक है। इसके बाद आता है मिड वाला, जो ये मिड पार्ट होता है ये वाला, इससे क्या पता चलता है, नमकीन टेस्ट के बा के बारे में हमें पता चलता है, ठीक है। तो ये अपना जीभ के बारे में हमने देखा। देखते हैं नेक्स्ट अपन जो क्या होता है, यवला होता है। अब यवला भी एक तरह की मांसपेशियां ही होती हैं जो उससे बनी हुई होती हैं। अब कुछ लोग होते हैं जो सोते समय खर्राटे लेते हैं, तो वो क्या कारण है कि उनके जो यवला का आकार है ना वो बढ़ जाता है और जिससे जो यवला है वो कठोर जो अपना तालू होता है उससे टकराता है, जिससे एक ध्वनि निकलती है और उसी ध्वनि को क्या कहते हैं, खर्राटे कहते हैं, ठीक है।
अब हम पढ़ते हैं लार ग्रंथियों के बारे में। तो जो लार ग्रंथियां होती हैं वो क्या होती हैं? तो लार ग्रंथियों की तीन जोड़ी होती हैं, यानी तीन जोड़ी संख्या होती है, यानी कि एक जोड़े में क्या होते हैं? दो, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि लार रस, तो लार रस में क्या क्या होता है? लाइसोजाइम और टाइलिन होता है। तो लाइसोजाइम में क्या होता है कि जो भोजन के साथ जो सूक्ष्म जीव आते हैं उनको नष्ट नष्ट करने का काम करता है लाइसोजाइम। टाइलिन ये स्टार्च का पाचन करता है, जो स्टार्च होता है स्वादहीन होता है उनका जो पाचन करता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जो गोमूत्र होता है और कहते हैं कि जब भाई बीमार हो जाते हैं लोग और उसको कहते हैं कि आप गोमूत्र पियोगे तो आप ठीक हो जाओगे, ये एक रामबाण बताते हैं, ठीक है। क्यों होता है वो, क्यों बोलते हैं लोग? वो इसलिए बोलते हैं कि जो गोमूत्र होता है तो गोमूत्र में लाइसोसोम की जो मात्रा होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। और रोग प्रतिरोधक क्षमता उसकी बढ़ जाती है और जिसमें जो सूक्ष्म जीव होते हैं शरीर में वो क्या हो जाते हैं, सभी नष्ट हो जाते हैं। इसी कारण कहते हैं कि जब इंसान बीमार हो जाता है तो गोमूत्र उनको पिलाया जाता है, ठीक है। आजकल तो उसको बहुत कम यूज करते हैं, लेकिन पहले यही था। अब देखिए हम बात करते हैं मेरे जो पाचन तंत्र के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे थे, तो पाचन के बारे में पढ़ते हैं कि पाचन आखिर क्या है, किस तरीके से हमारे शरीर में काम करता है। तो जो पाचन होता है वो भोजन के बड़े-बड़े अणुओं को छोटे-छोटे अणुओं में तोड़ने की जो प्रक्रिया होती है वही क्या कहलाती है, पाचन कहलाती है, ठीक है। पाचन की प्रक्रिया होती है वो आहार नाल में क्या होती है, संपन्न होती है और शाकाहारियों की आहार नाल मांसाहारियों की तुलना में बड़ी होती है, ये हमने पहले पढ़ा था। क्योंकि शाक में अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है, सेलुलोज पाया जाता है, जिसे पचाने के लिए अत्यधिक क्षेत्रफल की क्या होती है, आवश्यकता होती है। उसी कारण जो आहार नाल है वो शाकाहारियों की मांसाहारियों की तुलना में बड़ी होती है, ठीक है। तो देखिए जो मानव की आहार नाल होती है वो मुख गुहा से आरंभ होकर और गुदा में क्या होती है, समाप्त होती है। और मानव की जो आहार नाल की जो लंबाई है वो 10 से क्या होती है, 12 मीटर होती है, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं इस चित्र से, देखिए यहाँ पे जो चित्र आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे यहाँ पे मैंने आहार नाल का जो चित्र बनाया है उसमें सबसे ऊपर क्या होता है, ग्रसनी होती है, उसके बाद क्या होती है, ग्रास नली, उसके बाद क्या आता है, अमाशय आता है, उसके बाद यहाँ पे अग्नाशय होता है, इसके बाद हमारी छोटी आंतें। इस साइड में हम आते हैं तो ये क्या होता है, अपना यकृत होता है, और यकृत में ये जो पार्ट होता है ये क्या होता है, पित्ताशय होता है, ठीक है। सबसे ऊपर यहाँ पे ये जो होती है ये श्वास नली होती है, और सबसे आगे ये जो मुख होता है, ये मुख यहाँ से जो स्टार्ट होता है यहाँ पे क्या होता है, जीभ, ठीक है। फिर इस साइड में ये हो गई छोटी आंत और अपनी इधर ये अपनी बड़ी आंत हो गई, ठीक है। अब यहाँ से ये से नहीं पूछेंगे कि कहाँ पे क्या होता है, आपको डायग्राम देके नहीं पूछा जाएगा कि आप बताइए डायग्राम बनाइए कहाँ क्या होता है। हमें इसके बारे में पढ़ना है, हमें सब आमाशय, बड़ी आंत, छोटी आंत, पित्ताशय, यकृत, इनसे क्या बीमारी होती है, ये सब यहाँ पे हम पढ़ेंगे और इन्हीं से क्या बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, हम यहाँ पे पढ़ते हैं कि जो पाचन क्रिया में भाग लेने वाले तंत्र होते हैं उनको पाचन तंत्र कहते हैं, ये हमने पढ़ लिया। और पाचन तंत्र के दो मुख्य भाग होते हैं, आहार नाल एवं पाचन ग्रंथियाँ होती हैं, ठीक है। इस डायग्राम से भी आप देख सकते हो पाचन तंत्र को कि सबसे पहले यहाँ पे ये मुख हो गया और इसके बाद ये लार ग्रंथियाँ यहाँ से, ठीक है, उसके बाद यहाँ से दांत और ये क्या होगी, जीभ हो गई। नीचे की तरफ आते हैं तो ये अपनी ग्रास नली हो गई, ये यहाँ पे क्या हो गया, लीवर यानी यकृत, और इस यकृत के अंदर यहाँ पे एक पार्ट छोटा सा होता है, वो क्या होता है, पित्ताशय होता है। अब धीरे धीरे हम इन सबको यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए जो ग्रास नली होती है तो ग्रास नली के बारे में हम यहाँ पे पढ़ते हैं। तो ग्रास नली जो दांतों के द्वारा चबा चबाया गया जो लार उत्पन्न होता है वो भोजन के निगल, देखें यहाँ पे जो दांतों द्वारा चबाया लार युक्त भोजन निगल द्वार जो ग्रास नली में पहुंच जाता है, उसे उससे क्या होती है, आमाशय होती है, वो क्या होती है, खुलती है। और ग्रास नली में कोई पाचन क्रिया नहीं होती है और यह शिथिलन व फैलाव द्वारा भोजन को आमाशय में क्या करती है, धकेलने का काम करती है। बस इसमें कोई पाचन क्रिया, पाचन ग्रंथि नहीं होती है, ये बस भोजन को क्या करती है, धकेलती है, आमाशय में इसको धकेलती है, ठीक है। यहाँ पे आप ग्रास नली के जो चित्र है उससे आप देख सकते हो कि जो ये अपना क्या होता है, आमाशय होता है, और ये ये क्या होगी, ग्रास नली होगी। तो ये क्या करता है, जो अपना भोजन होता है उसको धकेलने का काम करता है, और ये जब फिर यहाँ पे आके अपना भोजन क्या होता है, पचता है। तो देखें यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे जो अपने क्या था कि जो यहाँ पे हम बात करते हैं आमाशय की, ठीक है। आप यहाँ पे नोट कर लेना, यहाँ पे ये पार्ट छूट गया है, यहाँ पे आप बात कर लेना आमाशय की। ये क्या होता है कि उदर गुहा के बाईं ओर स्थित होता है, ठीक है। ये उदर गुहा के बाईं ओर स्थित होता है और इसकी जो आकार होता है वो थैलीनुमा तीस सेंटीमीटर लंबी इसकी संरचना होती है और इसकी भीतर दीवारों पर स्तंभाकार एपिथेलियम कोशिकाओं का स्तर होता है और यही स्तर जगह जगह अंदर की ओर धंसा रहता है, ठीक है। और दसवीं भाग की जो कोशिका होती है वो आमाशय ग्रंथि से निर्मित करती हैं और इन ग्रंथियों से आमाशय में जठर रस का क्या होता है, स्रवण होता है। जठर रस में क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो श्लेष्मा और म्यूकस तथा निष्क्रिय पेप्सिनोजन होता है। कायम आमाशय में पाइलोरिक छिद्र द्वारा ये छोटी आंत में छोटी आंत में इसको पहुंच जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो जठर रस होता है उसमें निम्न पदार्थ वो पाए जाते हैं, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है। यह ऑक्सीटिक जो कोशिकाएं होते हैं स्रावित होता है। इसके क्या होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक के क्या क्या कार्य होते हैं, जीवाणु की नष्ट करता है, भोजन में अम्लिक माध्यम प्रदान करता है और प्रोप्सिन और पेप्सिन, प्रोप्सिन को पेप्सिन में ये क्या करता है, बदलता है। अब पेप्सिन क्या होता है, ये पेप्टिक सेल से स्रावित होता है। यह प्रोटीन को खंडित कर पेप्टोन्स और प्रो प्रोटेसस में परिवर्तित ये करता है। अब आता है रेनिन। रेनिन का क्या काम होता है कि ये जो दूध होता है, दूध में प्रोटीन, कैसिनोज और कैल्शियम पैराकेसिनेट में परिवर्तित करता है और इस प्रकार क्या होता है, अपना दूध फट जाता है, जिसे क्या कहते हैं, churning of milk and curdling of milk कहते हैं, यानी उसको वो दही में बन जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं म्यूसिन की। म्यूसिन क्या होता है कि यह अमाशय को चिकना बनाए रखता है और ये जठर रस का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, दो पॉइंट दो। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकते हैं कि जो जठर रस होता है उसका जो मान होता है वो कितना होता है, तो दो पॉइंट दो होता है, वो इसका क्या होता है, मान होता है। देखिए अब हम बात करते हैं आंत की। तो आंत जो होती है वो दो प्रकार की होती है, छोटी आंत बड़ी आंत, सबको पता होगा, ठीक है। अब बात करते हैं छोटी आंत की। तो छोटी आंत का जो भाग होता है वो यू आकार का होता है, ठीक है, इस तरीके से। इसे ग्रहणी या पक्वाशय भी कहते हैं और इसकी जो लंबाई होती है वो 25 सेंटीमीटर होती है। शेष भाग 30 सेंटीमीटर का होता है। इसे क्या कहते हैं, इलियम कहते हैं। इलियम की भीतरी दीवारों का अंतर रंसाकुर होता है। ग्रहणी व अमाशय के मोड़ पर अग्नाशय होता है और पित्त वाहिनी व अग्नाशय वाहिनी मिलकर एक सामान्य वाहिनी निर्मित करती है, जो क्या ग्रहणी में क्या होता है, खुलती है। छोटी आंत में भोजन का पाचन व पचे भोजन का अवशोषण होता है। छोटी आंत की जो लंबाई होती है वो मनुष्य में लगभग छः मीटर व चौड़ाई दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर इसकी लंबाई और चौड़ाई होती है। बात करते हैं अब बड़ी आंत की। तो बड़ी आंत क्या होता है, जो छोटी आंत का अगला भाग बड़ी आंत में क्या होता है, खुलता है। बड़ी आंत में भी दो भाग होते हैं, कोलोन व मलाशय। तो छोटी आंत व बड़ी आंत के जोड़ पर एक छोटी नली होती है, जिसे क्या कहते हैं, सिक्किम कहते हैं, ठीक है। सिक्कम के शीर्ष पर एक उंगली जैसी संरचना होती है जिसे क्या कहते हैं, अपेंडिक्स कहते हैं, ठीक है। मनुष्य में अपेंडिक्स का कोई कार्य नहीं होता है। कोलन के तीन भाग होते हैं। कोलन का अंतिम भाग मलाशय में खुलता है, जो अंत में मल द्वारा शरीर के बाहर खुलता है। इलियम व कोलन के जोड़ पर एक वॉल्व होता है जो भोजन को वापस छोटी आंत, जो छोटी आंत होती है उसमें जाने नहीं देता है। तो ये अपनी हो गई छोटी आंत और बड़ी आंत हो गई है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं यकृत और लीवर के बारे में पढ़ते हैं। तो यकृत और लीवर क्या होता है, जो मानव शरीर होता है उसमें 1.5 केजी से 2 केजी भार की यह सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। सो यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो यकृत होती है शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, जिसका भार होता है डेढ़ के जी से टू के जी तक, मतलब डेढ़ किलोग्राम से दो किलोग्राम इसका क्या होता है, वजन होता है, भार होता है, वेट होता है, ठीक है। यह क्या होता है, ये उदर गुहा के ऊपरी भाग से दाहिनी ओर स्थित होती है। ये दो भागों में विभाजित होती है। निचले भाग में नाशपाती आकार की एक छोटी सी थैली होती है जिसे क्या कहते हैं, पित्ताशय कहते हैं, ठीक है। जो अपने जो यकृत होता है उसकी इस तरीके से ये यकृत होता है, ठीक है, ओके। और यहाँ पे ये, ये अपना क्या हो गया, यकृत हो गया, और यहाँ पे ये क्या हो गया, पित्ताशय।
ओके, तो यकृत द्वारा स्रावित जो पिस पित्त रस होता है वो पताशय में, पित्ताशय में क्या होता है, संचित होता है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे इस तरीके से ये अपना क्या हो गया, यकृत हो गया। यहाँ डायग्राम से यदि आप अच्छे समझते हो, और ये जो थैलीनुमा होती है नाशपाती आकार की, ये क्या होती है, पित्ताशय होती है, ठीक है। और ये अपना नीचे क्या हो गया, ये अग्नाशय हो गया। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो लीवर होता है, जो सबसे अपना बड़ा आंतरिक अंग होता है, लीवर में सर्वाधिक क्या होता है, रीजनरेशन पावर होती है। लीवर में हिपोसाइट अथवा फूफा कोशिकाएं भी पाई जाती हैं। लीवर के क्या कार्य होते हैं वो देखते हैं। जो लीवर होता है जो भोजन को संग्रहण ग्लाइकोजन के रूप में कार्य करवाता है और ये आर्निन चक्कर की सहायता से अमोनिया को यूरिया में बदलता है। ये वैशाली पदार्थों की जो जो जहरीली पदार्थों की जो विषाक्त यानी जहर को क्या करता है, कम करता है, जिसे क्या होता है, निराविषीकरण इसको कहा जाता है। लीवर है वो अमीनो अम्ल को ग्लूकोज में बदलता है। लीवर वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई और के का संश्लेषण करता है। लीवर जो होता है वो हिपेरिन का स्रावण करता है, जो एक स्कंदक कारक होता है। लीवर होता है वो पित्तरस का निर्माण व स्रावण करता है। पित्तरस क्या होता है, पित्तरस में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है। पित्तरस जो होता है वो भोजन को क्षारीय माध्यम देता है। पित्तरस में पित्त लवणता और पित्त वर्णक पाए जाते हैं। पित्त लवण पायसीकरण का कार्य करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो मानव पाचन तंत्र होता है उसमें हम मुख गुहा के बारे में यहाँ पे पढ़ा, उसके बाद हम छोटी आंत बड़े आंत पे हमने इसके बारे में पढ़ा, ठीक है। अब मैं आपको ये नोट्स से पढ़ाने का मेरा क्या आइडिया था, और मेरा मैं सोच रही थी कि क्यों ना जो बहुत अच्छे नोट्स हैं जिनमें हर एक चीज़ बहुत अच्छे से लिखी हुई है वो मैं आपको उसी तरीके से वो पढ़ाऊँ, क्योंकि देख के पढ़ाओ लेकिन अच्छा पढ़ाओ। ये नहीं है कि आप कुछ भी बोले जा रहे हो, कुछ भी पढ़ाए जा रहे हो, बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है। तो मेरा बस यही मतलब था, यही मोटिव था कि मैं आपको नोट से बहुत अच्छे से पढ़ाऊँ, ठीक है। अब इतना ज़्यादा डेप्थ में तो हम जाएंगे नहीं, क्योंकि आप इलेवन ट्वेल्थ और नीट की प्रिपरेशन करने वाले बच्चे हो नहीं कि आपको इतने डेप्थ में जाने की नीड है। आप इतना भी पढ़ोगे तो आप हंड्रेड परसेंट एक भी क्वेश्चन गलत नहीं कर पाओगे। आप इसके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। जो नोट्स है वो मैं दे दूंगी, वो आप पढ़ लेना, ठीक है। अब यहाँ पे आता है पायसीकरण, इमल्सीकरण, ठीक है, पाचन संबंधित जो विकार क्या क्या होते हैं ये हम और देख लेते हैं। जब अब पाचन संबंधित भी विकार होते हैं जैसे हर्निया हो गया, ठीक है, बवासीर, पाइल्स पाइल्स हो जाते हैं, वोमिट हो गया, प्रवाहिका डायरिया हो गया, कब्ज हो गई, बायोमेट्रिक सर्जरी हो जाती है, ये सब क्या होते हैं जो पाचक संबंधित जो बीमारी होती हैं वो होती हैं, ठीक है। इनसे इनको ज़्यादा डेप्थ में जाके नहीं पढ़ेंगे, इनके ऊपर जो भी क्वेश्चन होंगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगी। तो आज की इसमें इतना ही। तो देखिए यहाँ पे जो पाचन तंत्र, जो पाचन ग्रंथियां हमने पढ़ी, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, आंतरिक पाचक ग्रंथियां होती हैं, बाह्य ग्रंथियां होती हैं। जो पाचक ग्रंथियां मतलब आंतरिक पाचन ग्रंथियां होती हैं, उसमें क्या होता है कि जो आहार नाल की दीवारों में ये क्या होती हैं, उपस्थित होते हैं। इसमें आहार नाल के सभी श्लेष्मल ग्रंथियां, आमाशय की दीवारों की जठर ग्रंथियां, आंत की दीवार की ब्रुनर्स जो ग्रंथियां होती हैं वो सब आती हैं। जो बाह्य पाचक ग्रंथियां होती हैं, एक्सटर्नल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो होते हैं, उसमें क्या होता है, लार ग्रंथियां आ जाती हैं, यकृत आ जाता है, अग्नाशय आ जाता है। और आहार नाल के अतिरिक्त इससे संबंधित शरीर के अन्य जो और अन्य अंग होते हैं उनमें पाई जाने वाली ग्रंथियां होती हैं। ठीक है, तो ये सब बाह्य पाचक ग्रंथि ये सब हमने यहाँ पे पढ़ लिया है। होप सो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में इस पे किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।